हेलो चिल्ड्रन, क्या आपको कभी आश्चर्य हुआ है कि एंशिएंट टाइम्स में, पुराने समय में Villages में, Towns में व्यापार कैसे होता था, Trade कैसे किया जाता था? तो इन्हीं क्वेश्चंस के आंसर्स को हमने इस वीडियो में दिया है Mcqs के रूप में। इसमें आपके chapter villages, towns and trade के Mcqs, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं, जो कि class6 की History का चैप्टर है और ये चैप्टर है 8th। तो चलिए शुरू। विलेज हेडमैन वाज कॉल्ड, जो गांव का हेडमैन होता था उसको क्या कहते थे? गृह भोजक कहते थे, ग्राम भोजक कहते थे, दास कर्मकार कहते थे या गृहपति कहते थे? उसे कहते थे ग्राम भोजक। तो इसका जो सही आंसर है वो है B. To whom did the Chinese ruler send gifts of silk? जो चाइनीज रूलर्स थे वो किसके लिए सिल्क के गिफ्ट भेजा करते थे? रूलर्स ऑफ ईरान के लिए, रूलर्स ऑफ इराक के लिए, रूलर्स ऑफ पाकिस्तान या रूलर्स ऑफ कजाकिस्तान? वो भेजते थे रूलर्स ऑफ ईरान के लिए। तो A is the correct answer. श्रेणीज कौन थी? एसोसिएशंस ऑफ फार्मर थी। एसोसिएशन का मतलब होता है जैसे यूनियन होती है। एसोसिएशंस ऑफ स्लेव्स, गुलामों की एसोसिएशन थी, या विमेन की थी, या आर्टिजन्स और मर्चेंट्स की एसोसिएशन होती थी। इसका आंसर है डी। जो आर्टिजन्स होते थे, मर्चेंट्स होते थे, तो उनकी जो एसोसिएशन थी, उनका जो एक ग्रुप था, उसको श्रेणी कहा जाता था। Which tree was shown in the sculptures? Sculptures में कौन सा पेड़ दर्शाया गया है? नीम का, तुलसी का, पीपल का या मैंगो का? स्कल्पचर्स में पीपल के ट्री को दिखाया गया है। C is the correct answer. When did the use of iron begin in subcontinent? Subcontinent में आयरन का यूज कब शुरू हुआ? अराउंड 3000 इयर्स एगो, 3000 साल पहले, अराउंड 6000 इयर्स एगो, 6000 साल पहले, अराउंड 9000 इयर्स एगो, 9000 साल पहले, या 12000 इयर्स पहले। इसका आंसर है ए, यानी कि 3000 years ago. Where were the statues of Buddha made? Buddha के स्टैचू कहाँ बनाए जाते थे? मथुरा एंड तक्षशिला में, मुंबई एंड गोवा में, बिहार एंड यूपी या दिल्ली एंड हरियाणा? वो बनते थे Mathura and Takshashila.
Mathura has been an important settlement for more than, Mathura एक इंपॉर्टेंट सेटलमेंट रहा है, रहने की जगह रही है कितने वर्षों से ज्यादा सालों तक? 5000 इयर्स, 4000 इयर्स, 3000 इयर्स या 2500 इयर्स। ये इसका आंसर है डी, यानी कि 2500 ईयर्स से भी ज्यादा तक इंपॉर्टेंट सेटलमेंट रहा है। Men and women who undertook journey to the holy places, men और वुमेन जिन्होंने होली प्लेसेस तक की यात्रा करी, in order to offer worship, पूजा करने के लिए उन्हें कहा जाता था क्या? ट्रेडर्स, व्यापारी, पिलग्रिम, तीर्थयात्री, बुद्धिज्म, बुद्ध, बौद्धवाद, बौद्ध धर्म या थेरवाड़ा। उन्हें कहा जाता था पिलग्रिम्स, तीर्थयात्री। B is the answer. What was the method of irrigation in ancient time? प्राचीन काल में सिंचाई का मेथड क्या था? कैनाल्स थी, नहरें, वेल्स, कुएँ या टैंक्स या ऑल ऑफ these, ये सभी थे। D is the answer. In what work did Xuanzang spend his life? Xuanzang ने अपना जीवन कहाँ, कौन से काम में बिताया? In translating manuscript from Sanskrit to Chinese, Sanskrit से चाइनीज भाषा में जो हाथ से लिखी हुई मैन्यूस्क्रिप्ट होती थी, हस्तलिपि होती थी, उनको ट्रांसलेट करने में, या मूविंग here and there, यहाँ से वहां जाने में, या स्लीपिंग या सोने में, या ऑल ऑफ this, या सारा कुछ करने में। इसका आंसर है ए। उन्होंने जो मैन्यूस्क्रिप्ट थी, जो हैंड रिटन कॉपीज थी, उनको संस्कृत से चाइनीज में ट्रांसलेट किया। Roman designs were found in, Roman designs मिले थे कहाँ? मथुरा साइट पर, सामस साइट पर, अरिकामाडु, अरिकामेडु साइट पर या पाटलिपुत्र में। इसका आंसर है सी, यानी अरिकामाडु साइट पर। In which region land owners were known as Vellalars? कौन से रीजन में लैंड ओनर्स यानी कि जमींदारों को वेलालार्स कहा जाता था? महाराष्ट्र रीजन में, पंजाब में, तमिल रीजन में या इनमें से कोई भी नहीं। इसका आंसर है सी, तमिल रीजन में। From where did the term India derive? India ये शब्द कहाँ से निकला है? रिवर इंडस, इंडस के नाम पर है, रिवर गंगा या रिवर यमुना या रिवर महानदी, तो आप पहचान ही गए होंगे। इंडस से इंडिया, तो A is the correct answer. Who were Gram Bhojak? Gram Bhojak कौन थे? विलेज हेडमैन, गांव के हेड होते थे।
What was not found in Arikamedu? Arikamedu में क्या नहीं मिला है? Bricks structure which may have been warehouse, ईंटों से बने हुए स्ट्रक्चर जो शायद वेयर हाउस से सामान रखने की जगह थी। Pottery along the Roman with Roman pottery, Roman pottery के साथ साथ और दूसरी पोट्री भी मिली है। Small tanks for dyeing the cloth, cloth को रंगने के लिए छोटे छोटे टैंक मिले हैं। Making of bead from semi precious stones and glass, जो सेमी प्रीशियस हीरे जवाहरात थे, कांच था, उसके मोती बनाना या चिन्ह। इसका आंसर है D, making of beads from semi precious stones and glass. जो सेमी प्रीशियस स्टोन्स और ग्लास था उससे बीड्स, उसके जो गोल गोल मोती होते हैं वो मिले हैं। People who had no land of their own, वो लोग जिनकी अपनी जमीन नहीं थी, एंड वर्कड फॉर अदर्स, और दूसरों के लिए काम करते थे, उन्हें क्या कहते थे? उन्हें कहते थे दास कर्मकारास। There is evidence for the growing use of iron tools. Iron tools के बढ़ते हुए प्रयोग का, यानी कि आयरन का यूज बढ़ रहा था, उसका प्रमाण मिला है, प्रूफ मिला है। एविडेंस का मतलब प्रूफ होता है। अराउंड 2500 इयर्स अगो या अराउंड 3000 इयर्स अगो या अराउंड 3500 इयर्स अगो या अराउंड 4000 इयर्स अगो। इसका आंसर है ए, 2500 इयर्स पहले आयरन का यूज बढ़ा था। Canals, wells, tanks and artificial lakes specially contribute in, ये सारी चीजें, कैनाल्स नहरें, वेल्स कुएँ, टैंक्स, आर्टिफिशियल लेक्स, ये योगदान देती हैं। किस चीज में देती हैं? बिल्डिंग हाउसेस घर बनाने में, इरिगेशन सिंचाई में, एनिमल बाथ जानवरों को नहलाने में, या रियरिंग ऑफ एनिमल्स या जानवरों को पालने में। इसका आंसर है बी, इरिगेशन में, यानी कि सिंचाई में। Where was ring well found? Ring well किस जगह मिला था? कोलकाता में, मुंबई में, दिल्ली में या चंडीगढ़ में? ये मिला था दिल्ली में। जातक्स आर, जातक क्या होते हैं? Stories compose by ordinary people, जो आम लोग होते हैं उनके द्वारा बनाई हुई कहानियां। स्टोरीज कंपोज बाय संगम या संगम के द्वारा बनाई गई कहानियां। Text compose by Buddhist monks या जो बुद्धिस्ट भिक्षुक होते थे उनके द्वारा बनाई लिखी हुई टेक्स्ट, या टेक्स्ट कंपोज बाय किंग्स या जो राजा लोग चीजें बातें लिखते थे वो। इसका आंसर है A, stories compose by ordinary people.
Why were the sculptures used by the ancient cities? Ancient cities के द्वारा यूज किए गए स्कल्प, क्यों स्कल्पचर यूज किए गए थे? To decorate railings and pillars, सजाने के लिए रेलिंग्स को, पिलर्स को। टू डेकोरेट सिटीज, शहरों को सजाने के लिए। नन ऑफ these, इनमें से कोई भी नहीं। बोथ ए एंड बी या दोनों। इसका आंसर है डी, दोनों, यानी कि रेलिंग्स पिलर्स को सजाने के लिए भी और शहरों को सजाने के लिए भी। Who described all the ports he visited? जितने भी पोर्ट्स, अ, देखे उन सबको, अ, का वर्णन लिखा है, कौन था वो? मेगास्थनीज, एन इटालियन सेलर या एन अननोन ग्रीक सेलर। कोई अज्ञात ग्रीक सेलर था उसने लिखा है या किसी ने भी नहीं? वो थे अज्ञात एक ग्रीक सेलर, यानी कि ग्रीस का रहने वाला sailor. The design of earliest coins were, जो सबसे प्राचीन कॉइन्स हैं उनके डिजाइन थे कैसे? पंच टू the metal, उन्हें प-, मेटल पे पंच करके बनाते थे। Engraved on the metal, metal, uh, not, या मेटल पे उनकी खुदाई होती थी। Colouring on the metal, metal पे कलरिंग की जाती थी, या ना इनमें से कोई भी नहीं। ए इसका आंसर है punch to the metal, metal पे पंच किया जाता था। What was ring well use for? Ring well किस, what was ring well use for? Ring well किसके लिए यूज करते थे? बाथिंग, वॉशिंग क्लोथ्स, इरिगेशन या ड्रेनेज। उसे ड्रेनेज के लिए, नालियों के लिए यूज किया जाता था। Some of the largest collections of iron tools and weapons were found in the iron के टूल्स और वेपन्स का एक बहुत बड़ा, अ, जो कलेक्शन था उसका कुछ हिस्सा मिला कहाँ? सांची स्तूप में, मेहरगढ़ में, मेगालिथिक बरियल्स में या रिंग वेल्स में। इसका आंसर है सी, मेगालिथिक बरियल्स में। Why, why was Mathura famous for? Mathura famous क्यों था? रिलीजियस सेंटर के रूप में, फॉरेस्टेड एरिया के रूप में, पोर्ट के रूप में या ऑल ऑफ the या इन सब के लिए? वो था रिलीजियस सेंटर, एक धार्मिक केंद्र था। Which of the following was the means of irrigation that were built around 2500 years ago? लगभग दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पाँच सौ साल पहले इनमें से कौन सा इरिगेशन का, सिंचाई का साधन बनाया गया था? वो कैनाल थी, वेल्स थे या आर्टिफिशियल लेक्स थी या इनमें से कोई भी, या ये सभी थे, ऑल ऑफ these थे। यस, ये सभी थे। कैनाल्स भी होती थी, वेल्स भी थे और आर्टिफिशियल लेक्स भी थी।
Four, what was the South Indian India famous for? South India किस लिए फेमस था? गोल्ड के लिए, स्पाइसेस मसालों के लिए, स्टोन्स या हीरे जवाहरात के लिए, ऑल ऑफ इन सब के लिए, इन सब के लिए फेमस था। An assembly of gathering of literacy person, जो पढ़े लिखे लोग थे उनके इकट्ठा होने की सभा थी। स्टैटम्बली या सत्यम या संगम या सागर, वो थी Sangam. C is the answer. Where did in India Roman gold coin was found? Roman gold coin कहाँ मिला था इंडिया में? साउथ इंडिया में, ईस्ट इंडिया में, वेस्ट इंडिया में या नॉर्थ इंडिया में? वो मिला था साउथ इंडिया में। Archaeologists have found rows of pots और ceramic rings arranged on one on top of the other. Archaeologist ने एक के ऊपर एक रखे हुए बर्तनों की या सेरामिक रिंग्स की रोज ढूंढी हैं। These are known as, उन्हें कहते हैं canal wells, tank wells, tube wells या रिंग वेल्स, उन्हें कहते हैं ring wells. Which river valley is the most fertile in South India? South India में सबसे ज्यादा उपजाऊ रिवर वैली कौन सी है? कावेरी रिवर वैली है, यमुना रिवर वैली है या ब्रह्मपुत्रा रिवर वैली है? इसका आंसर है ए। साउथ की बात हो रही है, वहाँ यमुना ब्रह्मपुत्रा तो है ही नहीं, तो कावेरी रिवर वैली है। Mathura became the second capital of, Mathura second capital बन गई किसकी? मौर्याज की, कुषाणाज की, पल्लवाज की या गुप्ताज की? इसका आंसर है बी, कुषाणाज की। Who control the river valleys? River valleys के ऊपर किसका कंट्रोल था? चीफ्स एंड किंग, सरदारों का, राजाओं का, पुअर मैन गरीबों का, ऑर्डिनरी पीपल आम लोगों का, या नन ऑफ द, इनमें से किसी का भी नहीं। चीफ्स एंड किंग्स सरदारों का और राजाओं का था। Northern black polish ware were known for its, जो नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश वेयर थे वो जाने जाते थे किसके लिए? फार्मर्स एसोसिएशन के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, फाइन पोट्री के, बहुत अच्छे पोट्री थी वो, या किंग्स पैलेस राजाओं के महल के लिए। सी इसका आंसर है, फाइन पोट्री थी वो। What does Muvendra mean? Muvendra का मतलब क्या होता है? थ्री चीफ, तीन सरदार, थ्री किंग, तीन राजा, थ्री ग्रुप्स ऑफ पीपल या, अ, अ, लोगों के तीन ग्रुप, या नन ऑफ these, इनमें से कोई भी नहीं। इसका आंसर है थ्री चीफ्स यानी कि तीन सरदार। A is the answer. Blacksmith, potter, carpenter, weaver came under the category of, ये किसके कैटेगरी, किस कैटेगरी में आते थे? ब्लैक स्मिथ कहते हैं लोहार को। ये आते थे क्राफ्टमैन के रूप में, किंग्स, फार्मर्स, हेडमैन इसके रूप में। नेचुरली ये तो सब कारीगरी का काम करते हैं, तो craftsman, A is the answer. When did Cholas, Cheras and Pandyas become powerful in South India? South India में चोला, चेरास और पांड्या कब पावरफुल हुए?
About 1300 years ago, about 2300 years ago, about 3300 years ago या about 4300 years ago. कौन से समय में वो हुए थे? बी, 2300 इयर्स पहले ये बड़े फेमस, बड़े पावरफुल हो गए थे। स्कल्प्टर, स्कल्प्टर्स यानी कि मूर्ति बनाने वाले, कार्व्ड सीन, सीन की खुदाई करते थे, डिपिक्टिंग किस चीज का वर्णन करते थे? Animals live in the village, गाँव में रहने वाले एनिमल्स का। Types of religion people follow, धर्मों का कि जो लोग अपनाते थे उन धर्मों का। Types of animals found here, या कौन से जानवर वहाँ मिलते थे, या peoples live in towns and villages, या शहरों और गाँव में रहने वाले लोगों का, लोगों के जीवन का। इसका आंसर है D. Who was the most powerful ruler of Satavahans? Satavahana का सबसे पावरफुल रूलर कौन था? गौतमीपुत्र श्री सतकर्णी या कृष्णा या सिद्धार्थ या ऑल ऑफ या ये सब। इसका आंसर है ए, गौतमीपुत्र Shri Satakarni. Roman lamps, glassware and gems have also been found at the site. Roman lamps, glassware यानी कि कांच के बने हुए चीजें, जेम्स ये मिले हैं कौन सी साइट पे? वाराणसी की, सांची की, अरिकामेडु की या मथुरा की? ये मिले हैं Arikamedu. C is the answer. Independent farmers were called, जो इंडिपेंडेंट स्वतंत्र फार्मर्स होते थे उन्हें गृहपति कहते थे, ग्राम भोजक या गृह भोजक या दास कर्मकार, उन्हें कहते थे गृहपति। A is the answer. Who were known as lord of Dakshinapath? दक्षिण पथ का लॉर्ड किसे कहा जाता था? चंद्रगुप्त को, राजा राम मोहन रॉय को या गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी को या ननौदी में से किसी को भी नहीं। ये कहा जाता था सी, इसका आंसर है गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी को। Where was salt produce plentifully along? Salt काफी मात्रा में कहाँ पैदा होता था, कहाँ बनता था? सी में, रिवर में, लेक्स में या वेल्स में? इसका आंसर है सी, समुद्र में सबसे ज्यादा सोल्ट बनाया जाता है। आई होप कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गए होंगे। थोड़ा History डिफिकल्ट लगती है, मैं इसलिए आपकी साइंस और जो एसएसटी के सब्जेक्ट है उनकी सबसे ज़्यादा वीडियो बनाती हूँ। Thank you.